हाय स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में Bcom sem 3 Corporate accounting उसकी पेपर स्टाइल समझेंगे और उसमें कौन से इंपॉर्टेंट सम है वो मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले पेपर स्टाइल समझें Corporate accounting की। पेपर स्टाइल सिंपल है, आपको सबको पता ही होगा। यूनिट वन में से एक सम आएगा फोर्टीन मार्क का, और में हो सकता है सेवन सेवन मार्क के दो सम आ जाए, ठीक है, ऐसा पॉसिबल है, पर मोस्ट ऑफ फोर्टीन मार्क का ही एक सम आता है। और क्वेश्चन टू भी है, यूनिट टू में से आएगा, फोर्टीन मार्क का एक ही सम आएगा। और इसके बाद यूनिट थ्री जो है, यूनिट थ्री में जो है बैंक अकाउंट है, उसमें चांसेस ऐसा है फोर्टीन मार्क का एक सम आएगा और में शॉर्ट सम आते हैं। और मैं स्टूडेंट को सजेस्ट करता हूँ ये शॉर्ट सम आपको करने चाहिए, क्योंकि शॉर्ट सम बहुत ईजी होते हैं। ऐसे तो फाइनल अकाउंट भी ईजी है, ऐसा हार्ड नहीं है, पर क्या है स्टूडेंट इसमें थोड़े बहुत मिस्टेक करते हैं, इसमें मिस्टेक होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। तो मैं स्टूडेंट को सजेस्ट करता हूँ शॉर्ट सम करो, और शॉर्ट सम जो है सेवन सेवन मार्क के दो आते हैं, ठीक है, और आते ही हैं, कंपलसरी है। फोर्टीन मार्क का एक सम होगा और मैं सेवन सेवन मार्क के दो सम होंगे। और इसके बाद क्वेश्चन फोर, इसमें भी एक ही सम आएगा, फोर्टीन मार्क का होगा, और में हो सकता है सेवन मार्क की थियरी आ जाए, हो सकता है सेवन मार्क का सम आ जाए, ठीक है, पॉसिबिलिटी है, पर मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। अभी ये जो है इसमें चार चैप्टर है, चारों के चारों चैप्टर आपको सम ही करने हैं, थियरी मैंने एक में भी नहीं दी है, ठीक है, चारों चैप्टर में। और इसके बाद क्वेश्चन फाइव फोर्टी एम सी क्यूज आएंगे फोर्टीन मार्क के, ठीक है, ये पेपर स्टाइल हुई। अभी हम इंपॉर्टेंट सम समझें। देखो अभी सबसे पहले मेरे पास जो बुक अवेलेबल है वो है 2021-22 का एडिशन है, ठीक है, और उसमें से मैंने सम दिए हैं, ये ध्यान रखना। तो यूनिट वन में जो है ना एक ही चैप्टर है वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, उसके आपको ये सम करने चाहिए। इलस्ट्रेशन टेन, फोर्टीन और एक्सरसाइज में से फोर, इलेवन, सेवनटीन एंड एटीन, ये छः सम करोगे तो क्वेश्चन वन कवर होने का पूरा चांसेस है, ठीक है। और इसके बाद यूनिट टू, यूनिट टू में भी एक ही चैप्टर है वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स, और सिर्फ मैंने एक्सरसाइज में से सम दिए हैं वो five, eight, fifteen, sixteen, twenty two, thirty three, thirty six, इतने सम आपको करने पड़ेंगे, क्योंकि valuation of valuation of share जो है वो थोड़ा डीप में है, ठीक है, तो इतने आपको करने पड़ेंगे, ज़्यादा नहीं दिए, सिक्स ही सम है, सॉरी सेवन है, ठीक है, ये ध्यान रखना। और इसके बाद यूनिट थ्री, यूनिट थ्री में एक चैप्टर है बैंक अकाउंट्स, ठीक है, और बैंक अकाउंट जो है उसमें मैंने आपको सम ही दी है। शॉर्ट सम जो है, शॉर्ट सम एग्जाम में ज़्यादातर आते हैं, ये शॉर्ट सम दिया है मैंने सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, ठीक है, ये शॉर्ट सम्स हैं।
और ये जो थर्टीन नंबर है ना वो फाइनल अकाउंट है, एग्जाम में नहीं आएगा, बता देता हूँ इलस्ट्रेशन थर्टीन एग्जाम में नहीं आएगा। पर क्या है, आप वो इलस्ट्रेशन थर्टीन करोगे तो उसमें से आपको पता चलेगा कि फाइनल अकाउंट किस तरह करना है, कैसे शेड्यूल बनाना है, पी एन एल अकाउंट कैसे बनाना है, बैलेंस शीट कैसे बनानी है, तो उसमें आपको फॉर्मेट आ जाएगा। फिर एग्जाम में सिर्फ यही आएगा कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाओ, बैलेंस शीट बनाओ, फोर्टीन मार्क में ये आता है, ठीक है। इलस्ट्रेशन थर्टीन सिर्फ इसकी वजह से है कि उसमें आपको पूरा फॉर्मेट पता चले। इलस्ट्रेशन थर्टीन आएगा नहीं, ये भी मैं बता देता हूँ, ठीक है। अभी एक्सरसाइज में से ये सम करने हैं two three five seven eight nine ten sorry eleven thirteen twenty and twenty one, ये आपको सम करने हैं। इतने लिमिटेड ही दिए हैं, ज़्यादा नहीं दिए। और शॉर्ट सम और में आएंगे। और इसके बाद जो फाइनल अकाउंट होगा उसमें से सपोज करो पी एन एल अकाउंट सिर्फ बनाना होगा फोर्टीन मार्क का, बैलेंस शीट बनानी होगी फोर्टीन मार्क की, इस तरह आ सकता है। वो एक्सरसाइज में से मैंने दिए हैं, ठीक है, ये एक्सरसाइज में से मैंने दिए हैं, ये ध्यान रखना। इसके बाद यूनिट फोर, यूनिट फोर में एक ही चैप्टर है लिक्विडेटर्स अकाउंट, और उसमें भी मैंने लिमिटेड ही सम दिए हैं, ये सम आपको करने हैं four ten thirteen twenty one thirty one, ठीक है। ये सिर्फ पांच सम आप करोगे तो क्वेश्चन फोर कवर होने के पूरा चांसेस है, ठीक है। तो ये मुझे बताना था। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड subscribe करें। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।